नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पटना वुमेन्स कॉलेज एडमिशन 2024 के बारे में। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखिए, वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हो कि अभी टेंथ और ट्वेल्थ सबका एग्ज़ाम अभी हो रहा है और एग्ज़ाम के बाद आपको किसी अच्छे ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना है, किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो आप यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको डीयू में लेना है तो आप डीयू के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। मैं उसके लिए भी आप लोगों के लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगी। बट दो स्टूडेंट जो कि पटना में रहना चाहते हैं और पटना वुमेन्स कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। सो, जैसा कि आप सभी देख सकते हो कि ये जो नोटिस है ये है रिगार्डिंग एडमिशन नोटिस 2024 और इस नोटिस को रिलीज़ करा गया है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी की डेट में, जैसा कि आप सभी देख सकते हो। तो यहाँ पे ऐसा बतलाया जा रहा है कि applicants are invited for the admission for the various programme being run at Patna women's college Patna for the academic year 2024 to 2025, ठीक है। और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे लिखा गया है कि applicant form for 2024 to 2025 will be available on the college website. तो इसके लिए फॉर्म को भरने के लिए आपको कॉलेज की वेबसाइट जो है W W W dot Patna women's college dot in, उस पर आपको चले जाना है और एक फरवरी से जो है वो फॉर्म आपको वेबसाइट पर अवेलेबल दिखेगा, जहां जाकर के आप फॉर्म को भर सकते हैं। चाहे आप अंडर ग्रेजुएशन कोर्स के लिए, जो कि ग्रेजुएशन हम जिसे बोलते हैं, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स जिसको हम कहते हैं मास्टर्स, या फिर पीजी डिप्लोमा कोर्स जो कि एक साल का होता है, उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे मेरिट लिस्ट जो होता है वो जारी किया जाता है, जिसमें कि अगर आपका रोल नंबर है तभी आपका यहाँ पे एडमिशन होता है। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आप लोगों को अगर एग्जाम देना है, यहाँ पे एडमिशन लेना है, तो आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं। तो देखिए, अगर आपको यहाँ पे एडवर्टाइजिंग एंड मार्केटिंग मैनेजमेंट लेना है, यानी कि ए एम एम लेना है, तो आपको ग्रेजुएशन, आपको यहाँ पे ट्वेल्थ पास होना है, ठीक है। ट्वेल्थ आप कोई से भी स्ट्रीम से पास हो सकते हैं और आपका जो एग्ज़ाम होगा, एंट्रेंस एग्ज़ाम, वो 24 तारीख को होगा। देखिए 24 मई को 11 से 1 आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। और सीधा मैं आप लोगों को बताऊँ तो बीसीए अगर आप करना चाहते हो तो उसके लिए आपको मैथ्स पास होना है ट्वेल्थ में, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप सी एम एस लेना चाह-, चाहते हैं, communicative English and media studies, तो उसके लिए भी आपको ट्वेल्थ पास होना है और आपका जो एग्ज़ाम है 24 तारीख को होगा, 24 मई को, टाइमिंग यहाँ पे दिया हुआ है। सेम एज मास्टर्स अगर आप करना चाहते हैं यहाँ पे कंप्यूटर एप्लीकेशन से, तो उसके लिए आपको बी एस सी या फिर बी सी ए करना है, ठीक है। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये जो कोर्स है वो 2 साल का होता है और यहाँ पे आप लोग अपना अपना कोर्स देख लीजिए, यहाँ पे उसका टाइमिंग भी लिखा हुआ है। ऑल राइट, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो भी ऑनर्स पे अगर होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो भी ऑनर्स होगा उसका जो टाइमिंग, अगर आप बीए इंग्लिश लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अ, यहाँ पे सब लिखा हुआ है, देख सकते हैं। और आपका जो एंट्रेंस है उनतीस तारीख को होगा, ठीक है। एमए का भी देख सकते हैं। एमए में आपको एंट्रेंस नहीं लगेगा, सीधा अगर आपको एमए इंग्लिश अगर आप लेते हैं या फिर एमएससी जूलॉजी लेते हैं तो आपका एंट्रेंस आपका होगा, मतलब आपसे इंटरव्यू लिया जाएगा दस जून की डेट में। अब मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ, ठीक है, ये आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो यहाँ पे साइट में बताया गया है कि जो स्टूडेंट्स, जो लोग हैं, वो अगर थर्टी फोर्टी फाइव परसेंट अगर उनको मार्क्स आया है, अगर वो S C S T category से बिलोंग करते हैं या ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो उनका एडमिशन हो जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना मैंडेटरी है। इसके साथ ही मैं बता दूँ कि अगर आप लोगों का must obtain not less than forty five percent marks in the subject opted in the honours in the plus two और the equivalent. <coughs> जैसे कि अगर आप इंग्लिश ऑनर्स के लिए जा रहे हैं तो you must have the more marks कि आपका इंग्लिश में अच्छा मार्क्स आना चाहिए, चाहे आप कोई से भी बोर्ड से पास कर रहे हो, ठीक है। इसके साथ ही only those candidate who have pass with mathematics at the intermediate plus two are allowed to opt for the economics as the major subject, ठीक है। अगर आप लेना चाहते हैं इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना चाहते हैं ग्रेजुएशन इकोनॉमिक्स से, तो आपका प्लस टू में मैथ्स होना चाहिए, ठीक है। इसके साथ ही बी कॉम के लिए भी वही चीज़ है कि आपको फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आना चाहिए अगर आप ई डब्ल्यू एस और S C S T category से बिलोंग करते हो, लेकिन अगर आप जनरल हो तो पचास परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए, ठीक है। इसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो कंपार्टमेंट अगर आपका लगता है तो आप यहाँ पे एग्ज़ाम, अगर आप यहाँ पे एंट्रेंस क्रैक कर लेते हो, लेकिन अगर आपका बोर्ड क्लियर नहीं है तो आपको दिक्कत हो सकता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेंट को यहाँ पे जब भी आप अपना फॉर्म को भरोगे यहाँ पे कॉलेज के लिए एडमिशन फॉर्म, तो उसके उसके लिए आपके पास ज़ेरॉक्स कॉपी होना चाहिए आपके एग्जामिनेशन एडमिट कार्ड का, और मार्कशीट होना चाहिए जिससे कि आप पास आउट हुए हो, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, और बैप्टिज्म सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप एप्लीकेबल हैं तो। और फॉर्म का यहाँ पे प्राइस देख सकते हैं, E M M, B B A, B C A, B M C, M bio, C M S के लिए, और बाकी जो पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स है उसके लिए, सबके लिए देखिए एक हज़ार एक सौ लग रहा है, सबके लिए यहाँ पे बस आठ सौ रुपया लग रहा है एम ए होम साइंस के लिए। और एंट्रेंस का जो पैटर्न होगा यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको ओ एम आर शीट मिलेगा जिसमें कि आपको मार्क्स उसमें कलर करना होता है और ब्लू या ब्लैक पेन ही आप यूज़ करेंगे, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूँ सौ मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होता है जिसमें कि आपको दो घंटे का टाइम मिलता है। सौ मार्क्स का आपका एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा और सौ प्रश्न रहेंगे तो सौ प्रश्न को आपको अटेम्प्ट करना होता है, तब जाकर के आपका एग्ज़ाम कंप्लीट होता है। और क्या-क्या चीज़ आपसे पूछा जाएगा वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ।